नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। इस वीडियो में हम बच्चे bsc part 2, bsc part 2 वाले जिनका भी हिंदी 100 नंबर का है, चाहे साइंस वाले हो या कॉमर्स वाले हो इस बच्चे या आर्ट्स वाले भी हो, उनका भी बच्चे 100 नंबर का हिंदी पेपर डिस्कस करेंगे जो 2020 में previous year question में पूछा गया था। ओके बच्चे, 2020 का पूरा पेपर हम 100 नंबर का डिस्कस करेंगे। प्रीवियस ईयर का पेपर आपको देख के जाना ही चाहिए बच्चे, क्योंकि maximum question as it is repeat हो जाते हैं। As it is previous year से आपको क्वेश्चन आ जाएगा, बहुत सारे क्वेश्चन मैच हो जाते हैं बच्चे। तो जितना बेहतर होगा कि आप इसको रिवाइज करके जाएं, याद करके जाएं कि आएगा तो डायरेक्ट आप कम समय में, कम समय में आप बना लें, ठीक है बच्चे, नहीं तो वहाँ पर हो सकता है कि दिक्कत हो जाए। तो हम आर्ट्स वाले के लिए भी बना दिए हैं बच्चे, ये साइंस एंड कॉमर्स वाले के लिए है। सिलेबस लगभग दोनों का बराबर ही है। आप क्वेश्चन दोनों वीडियो अगर देख लेंगे तो आपको पता चलेगा बहुत सारे क्वेश्चन रिजेंबल समान है दोनों में, सिमिलर है बच्चे। सिलेबस तो एक ही है बच्चे पार्ट टू वाले का। तो देखें साइंस एंड कॉमर्स वाले का है बच्चे, 100 नंबर पूरा डिस्कस करेंगे अच्छे से, आइए सुनते हैं पूरा आंसर आपको हम यहीं पर याद करवा देंगे। फर्स्ट है भगवत शरण उपाध्याय का लिखा निबंध है। भगवत शरण उपाध्याय जी का लिखा हुआ निबंध कौन है बच्चे? मैं मजदूर हूँ। ये 2019 में भी पूछा गया था बच्चे, मैं कह रहा हूँ बिलीव कीजिए as it is question repeat हो जाते हैं बच्चे, बहुत सारे क्वेश्चन तो एज इट इज़ रिपीट हो जाते हैं, तो आपको देख के जाना चाहिए। पूरा वीडियो देखे बच्चे, यहीं पर आपको याद हो जाएगा। सेकंड है डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल रचित निबंध है, तो महाकवि बाणभट्ट और सृष्टि की दृष्टि, सृष्टि और दृष्टि। थर्ड है डॉक्टर संपूर्णानंद का लिखा निबंध है समाज और धर्म। समाज और धर्म लिखा हुआ निबंध किसका है बच्चे? डॉक्टर संपूर्णानंद। फोर्थ नंबर देखिए, डॉक्टर देवराज लिखित निबंध है। डॉक्टर देवराज के द्वारा लिखा हुआ निबंध कौन है बच्चे? रामायण महाभारत में सांस्कृतिक चेतना, चेतना डॉक्टर देवराज जी का लिखा हुआ निबंध है। फाइव नंबर देखिए, गुणाकर मूले का लिखा हुआ निबंध है। गुणाकर मूले जी का लिखा हुआ निबंध बच्चे यहाँ पर आंसर नहीं दिया, लेकिन बी आंसर है यहाँ पर। मुश्किल है आज रामन की राह पर चलना, मुश्किल है आज रामन की राह पर चलना, डॉक्टर गुणाकर माले जी का लिखा हुआ निबंध है। ओके बच्चे, मुश्किल है आज रामन के राह पर चलना। सिक्स नंबर महात्मा गांधी रचित निबंध है मोक्षदाता राम। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चे, ये पूछा गया था पिछले साल भी। मोक्षदाता राम किनका रचित निबंध है? तो महात्मा गांधी जी का। सेवन्थ है विनोबा भावे का लिखा, लिखा निबंध है स्वरूप देखिए। क्या बच्चे? स्वरूप देखिए, विनोबा भावे जी का लिखा हुआ निबंध है। एट्थ नंबर आचार्य नरेंद्र देव का लिखा निबंध है विविधता में एकता। आचार्य नरेंद्र देव का लिखा निबंध कौन है बच्चे? विविधता में एकता।
नाइन्थ नंबर, जीवन में सत्य का प्रयोग किनकी आत्मकथा है? तो महात्मा गांधी का। सत्य और अहिंसा की बात जहाँ भी आ जाए तो महात्मा गांधी जी सबसे टॉप पर रहेंगे बच्चे, इसी ऑप्शन को आपको टिक करना चाहिए। ओके, नेक्स्ट देखिए टेंथ नंबर, गीता प्रवचन के लेखक हैं, गीता प्रवचन के लेखक हैं विनोबा भावे जी, जिनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। ये भी क्वेश्चन बच्चे पिछले साल पूछा गया था, हो सकता है इसमें होगा ही, लेकिन ध्यान रखें बच्चे कि विनोबा भावे का जी का जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। कवि और लेखक कहाँ जन्म हुए हैं, उनके जन्मस्थली से भी क्वेश्चन आता है बच्चे। विनोबा भावे से आया था, रामधारी सिंह दिनकर जी से आया था बच्चे, नागार्जुन जी से आया था। तो रामधारी सिंह दिनकर जी का आपको पता होना चाहिए कहाँ है, तो बिहार के सिमरिया में, बेगूसराय में। इलेवेंथ नंबर, जीवन और शिक्षण के रचयिता हैं, जीवन और शिक्षण के रचयिता हैं डॉक्टर विनोबा भावे। ओके बच्चे, जीवन और शिक्षण के रचयिता हैं doctor Vinoba Bhave. Twelfth number, Mahatma Gandhi का जन्म किस वर्ष हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में। सभी को पहले पहले से ही पता होगा, ध्यान रखें, क्वेश्चन आता है बच्चे। उनकी माता का नाम भी पूछा जाता है पुतली बाई, ये पूछा गया है बच्चे पिछले साल 2019 के आसपास, या आर्ट्स वाले में पूछा गया है बच्चे, देख लीजिएगा। राष्ट्रीयता और समाजवाद पुस्तक के लेखक कौन है? तो आचार्य नरेंद्र देव। राष्ट्रीयता और समाजवाद पुस्तक के लेखक है आचार्य नरेंद्र देव। फोर्टीन्थ नंबर, आचार्य नरेंद्र देव की साहित्य अकादमी से पुरस्कृत कृत है बौद्ध दर्शन। किसको साहित्य अकादमी से पुरस्कार मिला है बच्चे? बौद्ध दर्शन इनके कृति के लिए। फिफ्टींथ नंबर, भारतीय संस्कृति की कहानी के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। भारतीय संस्कृति की कहानी के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। सिक्सटीन नंबर देखिए बच्चे, भारतीय इतिहास के आलोक स्तंभ की कृति है भगवत शरण उपाध्याय जी की, भगवत शरण उपाध्याय जी की है। सेवनटीन्थ नंबर, सुंदर आसमान पर पुल बांधने वाला मैं अपनी कुब्बत आप नहीं जानता, यह पंक्ति किस निबंध से है? तो मैं मजदूर हूँ, मैं मजदूर हूँ पंक्ति से पिछले साल भी क्वेश्चन आया हुआ था बच्चे, साथ साथ हम ये भी बताते जा रहे हैं तो आपको ध्यान देना चाहिए, ये सब इंपॉर्टेंट है, आपको देख लेना चाहिए। हर्षचरित के रचयिता हैं, हर्षचरित के रचयिता बच्चे बाण भट्ट, ऑप्शन सी यहाँ सही होगा, सी लिख कर लें। हर्षचरित के रचयिता है बाण भट्ट। बाण भट्ट जी हर्षवर्धन के दरबार में एक बहुत ही उम्दे हाई लेवल के कह सकते हैं बच्चे, टॉप सिगरेट जिसको कहते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर भी कह सकते हैं। ये बाण भट्ट जी जो थे हर्षवर्धन के दरबार में कवि थे, उन्होंने ही हर्ष, जो हर्षवर्धन था उनका पूरा जीवन चरित्र लिखा था हर्षचरित्र में। हर्षचरित एक सांस्कृतिक अध्ययन के लेखक हैं डॉक्टर वासुदेव। हर्षचरित एक सांस्कृतिक अध्ययन के लेखक हैं डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी। नेक्स्ट, वान की बुद्धि, बीस नंबर, बान की बुद्धि चित्रग्रहणी थी, यह किनकी कथन है? वान की बुद्धि चित्रग्रहणी थी, यह किनकी कथन है बच्चे? डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल की। पृथ्वी से सप्तर्षि मंडल पुस्तक के लेखक कौन है? डॉक्टर संपूर्णानंद। बाईस नंबर देखिए बच्चे, सम्राट हर्षवर्धन किनकी कृति है? डॉक्टर संपूर्णानंद की। सम्राट हर्षवर्धन किनकी कृति है? डॉक्टर संपूर्णानंद की। आसान है क्वेश्चन बच्चे, इसलिए थोड़ा थोड़ा बहुत स्पीड में कर रहे हैं ताकि जल्दी हो जाए।
समाज किसी को ब्रह्मज्ञानी नहीं बना सकता, परंतु मनुष्य की भांति रहने का अवसर दे सकता है। यह पंक्ति किस निबंध से है? समाज और धर्म से। ठीक है बच्चे, समाज किसी को ब्रह्मज्ञानी नहीं बना सकता, परंतु मनुष्य की भांति रहने का अवसर दे सकता है। समाज और धर्म निबंध से है। प्रायः हमारी दृष्टि सौंदर्य की ओर तब जाती है जब हमारे सामने अस्तित्व संबंधी संघर्ष से लगाव रखने वाली समस्याएं ना हो। यह किनका कथन है? तो डॉक्टर देवराज का। बड़ी इंपॉर्टेंट कथन है बच्चे। सौंदर्य की तरफ आपका भी ध्यान जाता होगा, लेकिन कब जाता है देख लीजिए, लिखा हुआ है प्रायः हमारी दृष्टि सौंदर्य की ओर तब जाती है, तारते होते होंगे आप भी बच्चे, वही है। प्रायः हमारी दृष्टि सौंदर्य की ओर तब जाती है जब हमारे सामने अस्तित्व संबंधी संघर्ष से लगाव रखने वाली समस्याएं ना हो। जो भी अस्तित्व संबंधी समस्याएं हैं उससे यदि आपका लगाव नहीं है तब आप तारेंगे, तब आप सौंदर्य की तरफ जाएंगे। यह कथन किनका है बच्चे? डॉक्टर देवराज जी का। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखें, पिछले साल भी पूछा था। पच्चीस नंबर देखिए बच्चे, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी। बार बार विज्ञान दिवस और हिंदी दिवस, विज्ञान दिवस और हिंदी दिवस बच्चे हिंदी के क्वेश्चन में चाहे किसी भी स्ट्रीम का हो, साइंस स्ट्रीम का हो बच्चे, कॉमर्स स्ट्रीम का हो या फिर बीए स्ट्रीम का हो, कोई भी स्ट्रीम हो बच्चे, प्रत्येक साल हिंदी दिवस और विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है पूछा ही जाता है, आपको ध्यान रखना चाहिए। ट्वेंटी सिक्स नंबर, चंद्रशेखर वेंकट रमन का किस विषय के लिए नोबेल प्राइज मिला था बच्चे? तो भौतिकी, फिजिक्स के लिए इनको मिला था। सीवी रमन, रमन इफेक्ट खोजे थे। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था बच्चे, जहाँ जहाँ पूछा गया था वो सब हम बता रहे हैं आपको। ट्वेंटी सेवन नंबर, चंद्रशेखर वेंकट रमन को महान खोज का रमन प्रभाव का नाम सर्वप्रथम किसने दिया था? तो प्रिंग सासम, प्रिंग सासम ने इन्होंने इनका नाम दिया था। ट्वेंटी एट नंबर, वैज्ञानिक भी अपने चारों ओर के वातावरण और राजनीतिक परिस्थितियों से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता। यह कथन किसका है? गुणाकार मूले। गुणाकर मूले जी ने कहा था कि वैज्ञानिक भी, चाहे वैज्ञानिक क्यों न हो, वो भी अपने चारों ओर के वातावरण और राजनीतिक परिस्थितियां से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता। ऑब्वियसली बच्चे, आपके आसपास अगर कोई चीज़, कोई घटना घटित हो रही है तो आप उसमें थोड़ा बहुत दिलचस्पी नहीं भी लेंगे तो आप उसमें इन्वॉल्व होंगे ही। आपका मन जाएगा कि आपके आसपास क्या हो रहा है। कि कोई भी आदमी, इवन देवता, इवन भगवान भी अपने आसपास की जानकारी रखते हैं बच्चे। ओके, तो इंसान का क्या वजूद है उनके सामने। ट्वेंटी नाइन नंबर, मोक्षदाता राम निबंध के लेखक हैं महात्मा गांधी। मोक्षदाता राम निबंध के लेखक हैं बच्चे महात्मा गांधी, इंपॉर्टेंट है। स्वरूप देखिए निबंध के लेखक हैं विनोबा भावे, पहले भी हम पढ़ चुके हैं, प्रीवियस ईयर में भी पूछा हुआ है बच्चे, ध्यान रखें। विविधता में एकता निबंध के लेखक हैं आचार्य नरेंद्र देव। विविधता में एकता आचार्य नरेंद्र देव का है। थर्टी टू, मैं मजदूर हूँ निबंध के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। मैं मजदूर हूँ निबंध के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। थर्टी थ्री, महाकवि वान की सृष्टि और दृष्टि के रचयिता हैं वासुदेव शरण अग्रवाल। वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। थर्टी फोर नंबर देखिए, समाज और धर्म निबंध के लेखक हैं डॉक्टर संपूर्णानंद। ये अधिकतर जो लेखक के बारे में पूछा है क्वेश्चन बच्चे, प्रत्येक साल पूछा जाता है, इसको आपको अच्छे से याद कर लेना चाहिए बच्चे। यही क्वेश्चन आएगा आपको तो वहाँ पर आप नहीं कहते हैं पछताइएगा कि काश हम वीडियो पूरा अच्छे से देख लेते, दो चार बार और सुन लिए होते। तो उस समय आपके मन में ये भी आएगा कि अब पछताए तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। बच्चे बिलीव करें, भरोसा करें, कोई आपको अब बता रहा है अपने अनुभव से, तो हम ऐसे ही तुक्का नहीं मार रहे हैं, कह रहे हैं प्रीवियस ईयर में यही सब क्वेश्चन पूछा गया तो यही सब क्वेश्चन पूछा गया था। आप एकदम बिलीव करें बच्चे, हम सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को तैयार करके ही एग्जाम में बैठे थे और अच्छा नंबर आया था, क्योंकि हमारे जो गुरुदेव थे उन्होंने कहा था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लो, उसको अच्छे से याद कर लो, एग्जाम में चले जाओ। अगर LNMU में पढ़ रहे हो या किसी आप बिहार के यूनिवर्सिटी में या बाहर के यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो बच्चे, यूनिवर्सिटी का एग्जाम टॉप लेवल का एग्जाम नहीं होता बच्चे। यहाँ एज इट इज जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बना था वही क्वेश्चन को बस वो रिपीट कर देते हैं, एक दो क्वेश्चन को चेंज किए तो किए, नहीं तो वही क्वेश्चन को एकदम कॉपी पेस्ट कर देते हैं बच्चे। तो अच्छे से आप याद कर लें जितना भी क्वेश्चन है, वीडियो को दो से तीन बार देखें बच्चे, लिख के अपना सुविधा हो तो प्रत्येक क्वेश्चन को लिख लें, इससे और आपके मेमोरी में जाएगा। यही सब क्वेश्चन आएगा तो आप वहाँ कहिएगा कि काश हम पढ़ लेते, तब तो बहुत देर हो गई रहे, हो गई रहे बच्चे, ठीक है। तो अभी आप देख लें, आगे देखते हैं थर्टी फाइव, रामायण महाभारत में सांस्कृतिक चेतना निबंध के लेखक हैं, लेखक हैं डॉक्टर देवराज। नेक्स्ट, मुश्किल में है आज रामन की राह पर चलना के लेखक हैं, पहले भी पढ़ चुके हैं, गुणाकर मूले। कौन है बच्चे? गुणाकर मूले। मनुष्य ने अपने को इतने टुकड़ों में बांट लिया है कि एकता को कहीं आश्रय नहीं मिलता। यह पंक्ति किस निबंध से है? समाज और धर्म पंक्ति से बच्चे, समाज और धर्म से है। थर्टी एट, निबंध कुंज में कुल कितने निबंध संग्रहित हैं? बी एट, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, निबंध कुंज वाले आठ है। निबंध कुंज कहाँ से प्रकाशित हुआ है बच्चे? मानव प्रकाशन से प्रकाशित हुआ है। निबंध कुंज के संपादक हैं डॉक्टर रमाकांत झा। कौन है बच्चे? डॉक्टर रमाकांत झा निबंध कुंज के संपादक हैं। हिंदी दिवस आ ही गया बच्चे, प्रत्येक साल का है ना हिंदी दिवस और विज्ञान दिवस पूछ, कुछ पूछे नहीं पूछे, ये तो उसका पेटेंटेड, एकदम पेटेंट है बच्चे, लाइसेंसी क्वेश्चन है इन यूनिवर्सिटी वाले का, ये ऐसे ही रख देते हैं। हो सकता है इनको ऊपर से आदेश हो कि ये क्वेश्चन सभी के ब्रेन में जाना चाहिए, तो जो भी बात हो, लेकिन प्रत्येक साल बच्चे पूछा जाता है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह सितंबर। और विज्ञान दिवस पहले ही पढ़ चुके बच्चे, उसको याद कर ले, अच्छे से रट लें, अट्ठाईस फरवरी को विज्ञान दिवस मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है बच्चे? दस जनवरी। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन भारत में हिंदी दिवस बच्चे चौदह सितंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो इक्कीस फरवरी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। भारत की राजभाषा है ऑब्वियसली हिंदी। राजभाषा का क्या अर्थ बच्चे? क्वेश्चन भी है नीचे। राजभाषा का अर्थ है बच्चे सरकारी कामकाज की भाषा, जो भी सरकारी गवर्नमेंटल वर्क है उसकी कामकाज की भाषा को राजभाषा कहते हैं।
46 अलग अलग भाषाएं बोलने वालों के बीच संवाद का माध्यम बनने वाली भाषा को क्या कहते हैं बच्चे? संपर्क भाषा। अलग अलग भाषाएं बोलने वाले के बीच संवाद के माध्यम के से बनने वाली भाषा को संपर्क भाषा कहते हैं। सरकारी पत्र के लिए तैयार किए गए मसौदे को क्या कहते हैं बच्चे? प्रारूप। सरकारी पत्र के लिए तैयार किए गए मसौदे को प्रारूप कहते हैं। ड्राफ्टिंग का क्या अर्थ है? 48 ड्राफ्टिंग का अर्थ है प्रारूपण। हिंदी पूछता है बच्चे, ड्राफ्टिंग का हिंदी पूछ लेगा, चांसलर का हिंदी पूछ लेगा, वाइस चांसलर का हिंदी पूछ लेगा, ज्यूरिडिक्शन का पूछ लेता है बच्चे। ये सब पिछले साल क्वेश्चन पूछा हुआ था, वो थोड़ा बहुत हमको याद है, वही सब क्वेश्चन यहाँ भी रिपीट होगा बच्चे, आप देखेंगे। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को संघ की राजभाषा घोषित किया गया है? तो अनुच्छेद 343, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ बच्चे, ऑप्शन ए सही है 343। संविधान के अष्टम अनुसूची में शामिल नहीं है कौन? संविधान के अष्टम अनुसूची में कौन शामिल नहीं है बच्चे? तो मैथिली, ऑप्शन ए सही है। संविधान के अष्टम अनुसूची में कौन शामिल नहीं है बच्चे? ऑप्शन ए मैथिली सही है। 51 देखिए बच्चे, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं? तो बच्चे अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में विकास के लिए, हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं। संविधान सभा ने संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार किए जाने का निर्णय कब लिया बच्चे? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसलिए 14 सितंबर को ही हिंदी दिवस मनाया जाता है। राजभाषा अधिनियम कब बनाया गया? कब बनाया गया? तो उन्नीस सौ तिरसठ में। राजभाषा नियम कब बनाया गया? राजभाषा नियम बच्चे उन्नीस सौ छिहत्तर में बनाया गया, ऑप्शन सी सही है, सी कर ले इसको। राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर में बनाया गया, ये पिछले साल पूछा हुआ था इसलिए हमें याद है बच्चे। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के लिए भाषा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है बच्चे? 348 में, अनुच्छेद 348 में। एक्ट का अर्थ क्या है बच्चे? नियम। एक्ट का क्या अर्थ है बच्चे? नियम। नहीं कहते कि ये एक्ट लगा दिया तो मतलब ये नियम लग गया। ऑर्डिनेंस क्या अर्थ है बच्चे? अध्यादेश। ये कभी विधानसभा या विधान, विधान परिषद या राज्यसभा या राज लोकसभा या राज्यसभा के बारे में सुनेंगे बच्चे कि अध्यादेश अध्यादेश पारित हुआ है। और उसी समय अगर इंग्लिश न्यूज़ चैनल आप देख रहे हैं, इंग्लिश पेपर देखेंगे तो वहाँ लिखा रहता है ऑर्डिनेंस। ऑर्डिनेंस मतलब अध्यादेश। कॉन्स्टिट्यूशन का क्या अर्थ बच्चे? बहुत आसान है, संविधान। संक्षेपण मूल अनुच्छेद के कितने हिस्सों के बराबर होना चाहिए? तो एक तिहाई, वन थर्ड। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, वन थर्ड। सिक्सटी है, राजभाषा संकल्प संसद में कम पारित हुआ उन्नीस सौ अड़सठ में। जूरी, जूरी, जुडिशरी का क्या अर्थ है बच्चे? जुडिशरी का अर्थ है न्यायपालिका। क्या है बच्चे? न्यायपालिका जुडिशरी का अर्थ है। एग्जीक्यूटिव का अर्थ पूछ लेता है बच्चे। वीटो का क्या अर्थ है? वीटो का अर्थ है निशेषाधिकार। क्या है बच्चे? निशेषाधिकार, वीटो पावर, निशेषाधिकार, ध्यान रखें। डिप्लोमेसी का क्या अर्थ है बच्चे? कूटनीति। डिप्लोमेसी का अर्थ है कूटनीति, इंपॉर्टेंट है। Report, next question 64 number, report का क्या अर्थ है? प्रतिवेदन। रिपोर्ट का अर्थ है प्रतिवेदन। 65 देखिए, नोटिफिकेशन का अर्थ है अधिसूचना। नोटिफिकेशन का क्या अर्थ है बच्चे? अधिसूचना। 65 का बी। सर्कुलर का अर्थ है परिपत्र। सर्कुलर का अर्थ क्या है बच्चे? परिपत्र। 66 का सी।
सिक्सटी सेवन मेमोरेंडम भी इंपॉर्टेंट है बच्चे। मेमोरेंडम का अर्थ होता है ज्ञापन। आपके अपने यूनिवर्सिटी में जो भी विद्यार्थी संघ हैं, कोई भी इशू पर जो सरकारी पत्र वो लिखते हैं, कोई भी इशू पर, चाहे चाहे क्या बात हो सकता है बच्चे, जैसे कोई बच्चे अपने एग्जाम का फॉर्म भरने से वंचित रह गए, बहुत सारे बच्चे एग्जाम फॉर्म भरने से वंचित रह गए, उनको पता ही नहीं चला, तो आपका जो विद्यार्थी संघ है आप उसे कंप्लेन करते हैं, तो जो विद्यार्थी संघ जाते हैं कुलपति के पास, उसको वे ज्ञापन सौंपते हैं बच्चे, सुने होंगे ज्ञापन सौंपते हैं, वही मेमोरेंडम सौंपते हैं। तो मेमोरेंडम का अर्थ है ज्ञापन। बिल का अर्थ है बच्चे विपत्र। बिल का अर्थ क्या है बच्चे? विपत्र। सिक्सटी नाइन देखिए, एंडोर्समेंट का अर्थ है पृष्ठांकन। एंडोर्समेंट का क्या अर्थ है बच्चे? पृष्ठांकन। रेजुलेशन का अर्थ है संकल्प। रेजुलेशन नहीं कहते हैं हम इस बार नया साल में रेजुलेशन लेंगे, नया रेजुलेशन लेंगे मतलब नया संकल्प लेंगे। प्रत्येक साल रेजुलेशन लेते हैं, बस एक तारीख को लेते हैं, दो तारीख को रेजुलेशन, संकल्प क्या हो जाता है बच्चे? एकदम संकल्प समाप्त हो जाता है बच्चे। ओके, दो तारीख को। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी फर्स्ट, गैजेट का क्या अर्थ है बच्चे? गैजेट का अर्थ होता है राजपत्र। गैजेट का अर्थ होता है राजपत्र। बिहार सरकार या भारत सरकार जब कोई नोटिस जारी करती है बच्चे तो उसमें लिखा हुआ होता है भारतीय राजपत्र, भारत राजपत्र, इंडियन गैजेट बच्चे सुने होंगे। अप्रूवल का अर्थ है अनुमोदन, सेवेंटी टू का ए आंसर है। मिन्यूट का क्या अर्थ है? मिन्यूट का अर्थ है बच्चे कार्यवृत्त। एजेंट का क्या अर्थ है बच्चे? प्रतिनिधि। एजेंट का अर्थ है प्रतिनिधि। एग्जीक्यूटिव का अर्थ है कार्यपालक। पूछता है ये सब क्वेश्चन बच्चे ध्यान रख ले, आसान है। पर्सनल का अर्थ है कार्मिक। पर्सनल का क्या अर्थ है बच्चे? कार्मिक। चांसलर का अर्थ है कुलाधिपति। चांसलर का क्या अर्थ है बच्चे? कुलाधिपति। डीन का अर्थ है संकायाध्यक्ष। डीन का अर्थ है बच्चे संकायाध्यक्ष। एजेंसी का अर्थ है अधिकरण। एजेंसी का अर्थ है बच्चे अधिकरण। इंस्ट्रक्शन का अर्थ है निर्देश। इंस्ट्रक्शन का क्या अर्थ है बच्चे? निर्देश। बी ऑप्शन सही है। आइडियल का अर्थ है आदर्श। रूल का अर्थ है, रूल का अर्थ है नियम बच्चे, पता है तुम ये रूल नहीं जानते हो मतलब तुम ये नियम नहीं जानते हो, या ये रूल ब्रेक हुआ तो ये नियम टूट गया, ऐसा बोलते हैं हम लोग आपस में। प्रोसीड्यूर का अर्थ है प्रक्रिया, नहीं कहते हैं इस प्रोसेस से आपको जाना पड़ेगा, ये प्रोसीड्यूर लगेगा वहाँ पर, ये प्रक्रिया। बाइलिंगुअल का अर्थ है द्विपक्षीय। बाइलिंगुअल का अर्थ है बच्चे द्विभाषिक, जो दो भाषा जानते हैं उसको क्या कहते हैं? बाइलिंगुअल। ठीक है, कोई कोई आदमी दो दो भाषा जानते हैं, दो भाषा तो बहुत आदमी जानते हैं, तो बच्चे द्विभाषिक कहते हैं। बाइलिंगुअल मतलब द्विभाषिक। कोई होता है मल्टीलिंगुअल, जो बहुत सारे भाषा जानते रहते हैं बच्चे, जिनको बहुत सारा भाषा का ज्ञान होता है उसको मल्टीलिंगुअल कहते हैं। फॉर्म का अर्थ है प्रपत्र। कुलपति का अंग्रेजी रूप है बच्चे, सुने होंगे, वाइस चांसलर का मतलब होता है कुलपति आपके यूनिवर्सिटी में जो है। 87 प्रधानाचार्य का अंग्रेजी रूप है प्रिंसिपल। प्रधानाचार्य का अंग्रेजी रूप क्या है बच्चे? प्रिंसिपल। कुलानुशासक का अंग्रेजी रूप है प्रोटेक्टर। कुलानुशासक का अंग्रेजी रूप है प्रोटेक्टर। वहाँ पिछले साल जो क्वेश्चन पूछा था कि प्रॉक्टर का हिंदी क्या है, तो कुलानुशासक। यही हिंदी को अंग्रेजी, अंग्रेजी को हिंदी बच्चे थोड़ा बहुत तो चेंज करेगा। कुल सचिव का अंग्रेजी रूप है रजिस्ट्रार। रजिस्ट्रार का अर्थ है कुल सचिव।
नेक्स्ट नाइन्टी नंबर, अनुज्ञा पत्र का अंग्रेजी रूप है लाइसेंस। अनुज्ञा पत्र का अंग्रेजी रूप है लाइसेंस। ये सब वहाँ पर अंग्रेजी दिया होता है कि लाइसेंस का हिंदी क्या होगा, प्रॉक्टर का हिंदी क्या होगा, रजिस्ट्रार का हिंदी क्या होगा, इस प्रकार से पिछले साल क्वेश्चन पूछा था बच्चे। 91 विपत्र का अंग्रेजी रूप है बिल। विपत्र का अंग्रेजी रूप क्या है बच्चे? बिल। 92 अग्रेसन का अंग्रेजी रूप है, अग्रेसन का अंग्रेजी रूप है बच्चे फॉरवर्ड। अंग्रेज अग्रेसन का अंग्रेजी रूप है फॉरवर्ड। 93 वारिस का अंग्रेजी रूप है heir, H E R heir मतलब होता है वारिस। जो वसीयत, कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए जो वसीयत बनाते हैं तो जो उनका वारिस होता है उनके बीच वो वसीयत डिस्ट्रीब्यूट होता है। 94 नंबर योजना का अंग्रेजी रूप है प्लान। नहीं कहते बच्चे फलना प्लान आया है, कोई ये प्लान आया है, मतलब ये योजना है, इसके अंतर्गत आपको ये चीज़ मिलेगा या आपसे ये चीज़ लिया जा रहा है। विशेषज्ञ, विशेषज्ञ का अंग्रेजी रूप है एक्सपर्ट। आप तो खुद किसी चीज़ में एक्सपर्ट होंगे तो आप विशेषज्ञ हैं। पारपत्र का अंग्रेजी रूप है पासपोर्ट। पारपत्र का अंग्रेजी रूप क्या बच्चे? पासपोर्ट, ध्यान रखें। निगम का अंग्रेजी रूप है कॉरपोरेशन, मतलब निगम होता है। परियोजना का अंग्रेजी रूप है प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट चल रहा है मतलब ये परियोजना चल रहा है। क्षेत्राधिकार का अंग्रेजी रूप है जूरिडिक्शन। जूरिडिक्शन का मतलब होता है क्षेत्राधिकार, ध्यान रखें। समा, समाशोधन का अंग्रेजी रूप है क्लियरिंग। समाशोधन का अंग्रेजी रूप क्या बच्चे? क्लियरिंग। तो ये कुछ क्वेश्चन था बच्चे science and arts, science and commerce वाले के लिए बच्चे। आर्ट्स वाले के लिए हम पहले से वीडियो बना चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा बच्चे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, क्योंकि फ्यूचर में कोई भी अगर कोई चीज़ अवेलेबल होता है बच्चे, कहीं से कुछ आ रहा है क्वेश्चन वोश्चन, तो हम आपको अपने whatsapp number पे भी, जो भी हम बच्चे हमारे whatsapp number पर जुड़ेंगे, सबसे पहले हम व्हाट्सएप पर ही आपको मैसेज करेंगे, ठीक है। और बाद में हम उस पर वीडियो भी बनाएंगे बच्चे, तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। हर प्रकार का स्टडी मटेरियल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप एक बार हमारे Educational Gallery के वीडियोज़ में जाएँ, वहाँ पर देख लिए बच्चे, प्रीवियस ईयर्स जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो चुका है, जितना भी एग्जाम हो चुका है, सभी का प्रीवियस ईयर का आपको क्वेश्चन मिल जाएगा बच्चे। सभी का आंसर भी अपलोड किए हुए हैं हम डिटेल के साथ, कंसेप्ट भी समझाए हुए हैं, बहुत चीज़ों में ट्रिक बताए हुए हैं। अगर जूलॉजी, botany, chemistry वाले कोई स्टूडेंट है बच्चों, उन सब के लिए तो आप जाके इससे जुड़ सकते हैं, देख सकते हैं और अपनी पढ़ाई में और दिन दुनी रात चौगुनी कर सकते हैं बच्चे, चार चांद लगा सकते हैं। इसलिए प्लीज़ हमारे चैनल को बच्चे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन को भी दबा लें बच्चे। धन्यवाद।